नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
छह दिन की जंग में मारे गए छह हजार रूसी नागरिक, यूक्रेन के राष्ट्रपति का दावा। यूक्रेन रूस के बीच जारी युद्ध में अब तक छह हजार रूसी नागरिकों की मौत हो गई है। ये दावा यूक्रेन के राष्ट्रपति ने किया है। जेलेंस्की ने कहा है कि मास्को के हमले के पहले छह दिन में लगभग छह हजार रूसी नागरिक मारे गए हैं। उन्होंने कहा कि रूस यूक्रेन पर बम और हवाई हमले के जरिए कब्जा नहीं कर पाएगा। बबियान पर रूस के हमले के जिक्र करते हुए यूक्रेन के राष्ट्रपति ने कहा कि यहाँ किया गया हमला साबित करता है कि रूस में कई लोगों के लिए हमारा कीव बिल्कुल विदेशी हिस्से की तरह है। उन्होंने कहा, इन लोगों को कीव के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है, इन्हें हमारे इतिहास की जानकारी नहीं है। इन लोगों को सिर्फ आदेश है कि ये हमारे इतिहास, हमारे देश और हम सबको मिटाएं। कोरोना के कारण ऑनलाइन शिक्षा से वंचित रहे Jharkhand के 40 प्रतिशत बच्चे। Jharkhand आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार कोरोना के कारण स्कूलों के बंद रहने पर सरकारी स्कूलों के बच्चों को ऑनलाइन शिक्षा की सुविधा तो दी गई, लेकिन स्मार्टफोन व कनेक्टिविटी के अभाव में 40 प्रतिशत बच्चे इससे वंचित रहे। वहीं 40 प्रतिशत बच्चे ऐसे भी थे जिन्हें ऑनलाइन कक्षाओं के लिए नियमित रूप से स्मार्टफोन नहीं मिल पाते थे। हालांकि शुरू में 20 प्रतिशत बच्चे के पास स्मार्टफोन थे, जो वर्ष 2021 में ऑनलाइन कक्षाएं शुरू होने के कारण 60 प्रतिशत बच्चे के पास स्मार्टफोन उपलब्ध हो गए। रिपोर्ट के अनुसार राज्य गठन के समय यहाँ की लगभग आधी आबादी ही साक्षर थी। पिछले 20 वर्षों में इसमें लगभग 36 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। राज्य गठन के समय यहाँ की लगभग तिरपन प्रतिशत आबादी ही साक्षर थी। यह आंकड़ा 2019-20 में लगभग तिहत्तर प्रतिशत तक पहुँच गया है। Jharkhand में पुरानी पेंशन लागू करने के लिए आकलन करेंगे सीएम Hemant. Jharkhand में भी राजस्थान की तरह पुरानी पेंशन लागू करने की मांग विधानसभा में उठी है। इसके जवाब में मुख्यमंत्री hemant soren ने कहा है कि सरकार पुरानी पेंशन योजना पर नाफा मुनाफा का आकलन करने के बाद ही विचार करेगी। उन्होंने यह भी कहा कि सरकार के निर्णय से सदन को अवगत कराया जाएगा। यह ध्यानाकर्षण कांग्रेस विधायक दीपिका पांडे सिंह ने लाया था। दीपिका पांडे ने कहा कि एक लाख नब्बे हजार कर्मी कार्यरत हैं। एक लाख पच्चीस हजार कर्मी दो हज़ार चार के बाद से सरकारी सेवा में हैं। क्या सरकार राजस्थान की तरह पुरानी पेंशन व्यवस्था लागू करने का विचार रखती है? जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं की परीक्षा देने वाले छात्रों के लिए सुझाव। जैक बोर्ड द्वारा जारी Jharkhand बोर्ड परीक्षा 2022 डेटशीट के अनुसार माध्यमिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा 24 मार्च से शुरू होगी। जहां इंटरमीडिएट की परीक्षा 5 अप्रैल तक चलेगी, वहीं माध्यमिक परीक्षाएं 20 अप्रैल तक चलेंगी। ऐसे में दसवीं व बारहवीं के छात्रों के लिए विशेष रूप से शिक्षकों से बात करते हुए ये कोशिश की है कि एग्जाम पैटर्न को समझने और परीक्षा के समय बच्चों को किस तरह से अपने आप को संतुलित कर परीक्षा पर ध्यान देना चाहिए।
Ranchi Nirmala convent high school के उप प्राचार्य विमलेश कुमार अवस्थी ने दसवीं के बच्चों को एग्जाम पैटर्न समझाते रहे। उनका कहना है कि कंप्यूटर साइंस विषय की तैयारी करने के लिए सबसे पहले सभी छात्र छात्राओं को एग्जाम पैटर्न को समझना होगा, क्योंकि इस बार जैक बोर्ड के द्वारा जो एग्जाम का पैटर्न है वह बिल्कुल छात्रों के लिए नया है। वित्त मंत्री ने सदन में पेश की आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट, 3 मार्च को आएगा बजट। वित्तीय वर्ष 2021-22 का आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट बुधवार को वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सदन में पेश किया। इस दौरान चालू वित्तीय वर्ष के ग्रास स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट में 8.8% की वृद्धि का अनुमान है। साथ ही बताया गया कि देश के सकल घरेलू उत्पाद में Jharkhand का जीएसडीपी 2% से भी कम है। दूसरी ओर 3 मार्च को राज्य का बजट पेश होगा। अगले वित्तीय वर्ष के लिए 1 लाख करोड़ रुपए का बजट पेश किए जाने का अनुमान है। बुधवार को सदन में रिपोर्ट पेश करते हुए वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने पिछले 2 साल में विकास दर में गिरावट आई है। कहा कि इससे पहले वित्तीय वर्ष 2004-5 से लेकर 21 के बीच 6.6% की दर से बढ़ी थी। बाबा मंदिर में विधायक अंबा प्रसाद संग दुर्व्यवहार का मामला। महाशिवरात्रि के दिन देवघर के बाबा मंदिर परिसर में कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद के साथ मंदिर प्रबंधक रमेश परिहस्त द्वारा दुर्व्यवहार का मामला Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र में बुधवार को गूंजा। इस दौरान भाजपा विधायकों ने सत्ताधारी दल की कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद के साथ मंदिर प्रबंधक के व्यवहार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इस पर स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने सरकार को एक्शन लेने का निर्देश दिया। इसके आधार पर ही देवघर डीसी मंजूनाथ भजंत्री ने डीडीसी को 48 घंटे के अंदर जांच कर रिपोर्ट देने को कहा। रूपेश पांडे हत्याकांड केस में बीजेपी का विरोध प्रदर्शन जारी। Jharkhand विधानसभा के बाहर रूपेश पांडे हत्याकांड मामले में विपक्ष का विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया। विपक्ष ने सरकार पर पक्षपात का आरोप लगाया है। वह इस मामले में सीबीआई जांच की मांग की। इसके अलावा संजू प्रधान हत्याकांड मामले में परिवार को न्याय दिलाने की मांग की है। विपक्ष के इस विरोध प्रदर्शन से सदन का कार्य ठप है। बता दें कि इससे पहले भी भाजपा नेताओं ने बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाए जाने को लेकर सदन के बाहर प्रदर्शन किया था। उन्होंने सरकार पर संविधान की हत्या करने का आरोप भी लगाया था। जेएसएससी उत्पाद सिपाही नियुक्ति रद्द होने पर हाई कोर्ट में चुनौती। विशेष शाखा आरक्षी 2018 व उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2018 के अभ्यर्थियों ने नियुक्ति प्रक्रिया रद्द करने के आदेश को चुनौती दी है। अभ्यर्थियों ने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से नियुक्ति प्रक्रिया को रद्द करने को गलत बताया है।
इस बाबत अभ्यर्थी अमित उरांव, अजय दास व अन्य की ओर से अधिवक्ता अमृतांश वत्स ने हाई कोर्ट में याचिका दायर की है। इसमें जेएसएससी के 1 नवंबर 2021 को जारी नोटिस को चुनौती दी गई। याचिका में कहा गया है कि जेएसएससी ने वर्ष 2018 में विशेष शाखा आरक्षी और उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा की प्रक्रिया शुरू की गई थी। विशेष शाखा आरक्षी के 1012 व उत्पाद सिपाही के 518 पदों पर नियुक्ति के लिए प्रक्रिया। Jharkhand में कम जमीन पर भी खोल सकेंगे प्राइवेट स्कूल। राज्य में शिक्षा का अधिकार अधिनियम की नियमावली में संशोधन होगा। इसके तहत निजी स्कूलों को मान्यता लेने के लिए नियमावली में तय भूमि की शर्त में बदलाव हो सकता है। शिक्षा विभाग ने इसके लिए दूसरे राज्यों की नियमावली का भी अध्ययन किया है। अधिकतर राज्यों में स्कूलों की मान्यता के लिए जमीन की शर्त नहीं है। ऐसे में Jharkhand में भी बदलाव हो सकता है, जिससे स्कूलों को मान्यता लेने में सुविधा हो। शिक्षा विभाग ने संशोधन को लेकर प्रस्ताव तैयार कर लिया है। राज्य में वर्ष 2011 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू हुआ था, फिर वर्ष 2019 में नियमावली में पहला संशोधन हुआ और अब दूसरा संशोधन होगा। इससे निजी स्कूलों के संचालकों को राहत मिलेगी। Jharkhand में कोरोना के छियासठ नए केस मिले हैं, जबकि तिरासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 404 है। भारत में इकसठ सौ अंठावन नए केस मिले हैं, जबकि चौदह हज़ार दो सौ चौबीस मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चौहत्तर हज़ार चार सौ अंठावन है। पंडा धर्मरक्षिणी सभा ने देवघर बाबा मंदिर प्रबंधक को हटाने की मांग की। महाशिवरात्रि को लेकर देवघर के बाबा मंदिर परिसर में कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद के साथ मंदिर प्रबंधक रमेश परिहस्त द्वारा हॉट टॉक का मामला बढ़ता जा रहा है। बुधवार को जहां Jharkhand विधानसभा में यह मामला उठा, वहीं अब पंडा धर्मरक्षिणी सभा ने भी मंदिर प्रबंधक को हटाने की मांग करते हुए जल्द श्राइन बोर्ड की बैठक करने की मांग की है। साथ ही विशेष दिनों में माननीयों को मंदिर नहीं आने की अपील भी की है। संस्थापक दिवस पर जगमग हुआ जमशेदपुर। जेएन टाटा की एक सौ तिरासीवीं जयंती की पूर्व संध्या पर बुधवार को जुबली पार्क में लाइटिंग का उद्घाटन टाटा सन्स के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन ने बटन दबाकर किया। बटन दबाते ही जुबली पार्क परिलोक में तब्दील हो गया। रंग बिरंगे और आकर्षक रोशनी से जुबली पार्क का नजारा देखते ही बन रहा था। लाइटिंग शुरू करने के बाद श्री चंद्रशेखरन ने टाटा स्टील के संस्थापक जेएन टाटा की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। गुमला के जंगल से विस्फोटक बरामद। लोहरदगा के बाद अब गुमला जिला के गुरदरी थाना की पुलिस को भाकपा माओवादी के खिलाफ बुधवार को बड़ी सफलता मिली है। गुरदरी थाना के तेंदार डूमरपाट जंगल से पुलिस ने भारी मात्रा में विस्फोटक बरामद की है, जिसमें जिलेटिन तार सहित कई प्रकार की सामग्री है। ये सभी विस्फोटक जंगल के एक गुफा में छिपा कर रखा हुआ था। गुरदरी थाना प्रभारी कुंदन कुमार के नेतृत्व में अभियान चलाया गया और गुफा के अंदर छिपा कर रखे गए विस्फोटक को बरामद किया गया।
खूंटी में ड्रोन सर्वे का विरोध। खूंटी जिला अंतर्गत तोरपा में स्वामित्व योजना के तहत किए जाने वाले ड्रोन सर्वे का बुधवार को ग्रामीणों ने एक बार फिर जमकर विरोध किया। इस दौरान सर्वे करने गई टीम का घेराव भी किया गया। ग्रामीणों को समझाने गए सीओ सच्चिदानंद वर्मा का भी ग्रामीणों ने विरोध किया तथा उन्हें कारो नदी के पास घंटों घेरे रखा। Jharkhand की अर्थव्यवस्था चालू वित्तीय वर्ष में जीएसडीपी में 8.8 प्रतिशत ग्रोथ का अनुमान। Jharkhand की अर्थव्यवस्था कोविड के दौर से तेजी से उबर रही है, लेकिन इसमें आगे भी कुछ उतार चढ़ाव बने रहने के आसार हैं। बुधवार को Jharkhand विधानसभा में पेश सरकार की आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट कुछ ऐसा ही अनुमान लगाकर चल रही है। आर्थिक सर्वेक्षण में गत वित्तीय वर्ष के सापेक्ष चालू वित्तीय वर्ष में 8.8 प्रतिशत की तेज विकास दर का अनुमान लगाया है, लेकिन अगले वित्तीय वर्ष 2022-23 में 6.15 प्रतिशत के दायरे में ही रह सकती है। Jharkhand पर कर्ज का बोझ बढ़ा, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि का अनुमान। आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट में यह स्वीकारा गया है कि राजकोषीय घाटा बढ़ने से राज्य पर कर्ज का बोझ बढ़ा है। वर्ष 2020-21 में राजकोषीय घाटा एफआरबीएम सीमा तीन प्रतिशत से अधिक हो गया था। सार्वजनिक ऋण जो वर्ष 2013-14 में जीएसडीपी का लगभग 20 प्रतिशत था, उसके बाद तेजी से बढ़ने लगा। 15-16 से यह 27 प्रतिशत से ऊपर बना हुआ है। वर्ष 2020-21 में यह चौंतीस पॉइंट चार प्रतिशत के उच्च स्तर पर था। वहीं 2021-22 में यह 33 प्रतिशत होने का अनुमान है। Jharkhand में कोविड से अर्थव्यवस्था प्रभावित हुई थी, जिसका असर प्रति व्यक्ति आय में देखने को मिला था। Jharkhand की प्रति व्यक्ति आय देश में छब्बीसवें स्थान पर पहुँच गई थी। वर्ष 2019-20 में देश भर में केवल तीन राज्य मणिपुर, उत्तर प्रदेश और बिहार से ही बेहतर Jharkhand की स्थिति थी। Jharkhand के गांवों और शहरों में कितनी संख्या में रहते हैं गरीब? Jharkhand सरकार की आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट Jharkhand को गरीबी से उबारने के प्रयासों का भी जिक्र किया गया है। केंद्र व राज्य की समेकित योजनाओं से इन प्रयासों को कुछ सफलता भी मिली है, लेकिन अभी भी गरीबी की स्थिति में कुछ खास सुधार नहीं हुआ है। नीति आयोग की हाल ही में जारी राष्ट्रीय बहुआयामी निर्धारितता सूचकांक के अनुसार राज्य में छियालीस पॉइंट एक छः प्रतिशत लोग गरीब हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबों का प्रतिशत पचास पॉइंट नौ तीन प्रतिशत बताया गया और शहरी क्षेत्रों में पंद्रह पॉइंट दो जीरो प्रतिशत है। यह रिपोर्ट एन एफ एच एस चार सर्वेक्षण दो हज़ार पंद्रह सोलह पर आधारित है।
मोरहाबादी में पेड़ से लटक कर दुकानदार ने की खुदकुशी। Ranchi के मोरहाबादी मैदान में बुधवार की शाम श्याम देव ने फांसी के फंदे पर झूलकर खुदकुशी कर ली है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए रिम्स भेज दिया है। पुलिस का कहना है कि श्याम देव बिहार के दानापुर में रहता था। कुछ दिन पहले वह Ranchi आया था। बुधवार के शाम वह मोरहाबादी इलाके में पहुंचा और पेड़ से रस्सी के सहारे लटक गया। लोगों की नज़र उस पर पड़ी तो फंदा काट कर उसे नीचे उतारा गया, लेकिन श्यामदेव की मौत हो चुकी थी। एससी एसटी को बैंकों का सपोर्ट नहीं मिलना दुखद, सीएम hemant सोरेन। मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने विधानसभा में विधायक दीपक बिरुआ के ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के जवाब में कहा है कि एससी एसटी की आबादी Jharkhand में लगभग 50 प्रतिशत है, लेकिन इन्हें बैंकों का सपोर्ट नहीं मिल रहा। यह दुखद है, सरकार इस पर जल्द निर्णय लेगी। इस मामले में मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव को निर्देश दिया है कि जल्द समाधान निकाले। बजट समीक्षा में खर्च के अनुरूप नहीं दिख रही Jharkhand की उपलब्धि। Jharkhand विधानसभा में 3 मार्च को वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव Jharkhand बजट 2022-23 पेश करेंगे। सदन में बजट पेश होने से पहले कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। Jharkhand का बजट गरीबों, किसानों, महिलाओं और नौजवान पर केंद्रित रहने की उम्मीद जताई जा रही है। बजट की समीक्षा में पाया गया कि अधिकांश मामलों में विकास योजनाओं की भौतिक उपलब्धि उस पर हुई खर्च के अनुरूप नहीं है। कई मामलों में लक्ष्य ही निर्धारित नहीं है। ऐसी स्थिति में उसके परिणाम का आकलन नहीं हो सकता है। सरकार ने जनवरी 22 तक आउटकम बजट की समीक्षा की। चालू वित्तीय वर्ष के दौरान विभिन्न विभागों ने कुल 370 योजनाएं शुरू भी की। इसमें 10 करोड़ रुपए से अधिक लागत वाली योजना की संख्या ज़्यादा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.